आज हम बात करेंगे व्हाट्सएप के इस नए फीचर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सबने ध्यान दिया होगा कि आपके व्हाट्सएप में एक नया फीचर आया है जो ब्लू कलर के सर्किल में दिख रहा होगा। आप सोच रहे होंगे कि ये क्या है, इसके क्या यूजेस हैं, तो आज हम इसी के बारे में आपको बताएंगे। बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो ये फीचर धीरे धीरे सबके फ़ोन में आ रहा है, जैसे जैसे लोग अपने व्हाट्सएप को अपडेट करते जा रहे हैं। तो अगर आपने अपने व्हाट्सएप को अपडेट नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपके व्हाट्सएप में भी ये फीचर आ जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो अपने व्हाट्सएप को ओपन करते हैं, then ये जो सर्किल है उस पर क्लिक करते हैं। तो आपको बता दें, इसको बोलते हैं मेटा एआई। मेटा एक कंपनी है, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम का ओनर जिसको बोल सकते हैं। And A I is artificial intelligence. तो आप सबने चैट जीपीटी का नाम तो सुना ही होगा, तो बिल्कुल लगभग सेम है, क्योंकि सिर्फ व्हाट्सएप में ही नहीं, स्नैपचैट, इंस्टाग्राम, फेसबुक मैसेंजर, हर सोशल मीडिया ऐप में ये एआई आ चुका है। अगर आपने अपने सोशल मीडिया ऐप्स को अपडेट नहीं करा है तो कर लीजिए, ताकि आपके भी सोशल मीडिया ऐप्स में ये अपडेट आते हैं। और इस ब्लू सर्किल पर क्लिक करते हैं अपने व्हाट्सएप में। तो इस सर्किल पर क्लिक करने के बाद से तो आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। एंड then इस एआई से हम जो चाहें क्वेश्चन पूछ सकते हैं। वैसे ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। आपको जो भी प्रॉब्लम्स है आप इस एआई से पूछ सकते हैं। आप व्हाट्सएप पे किसी से चैट करते हैं, then आपको इंग्लिश नहीं आते, आपको ट्रांसलेशन चाहिए, तो आप इससे यहाँ ये भी करवा सकते हैं। आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, जी के जो भी प्रॉब्लम आ रही है, आप सब इस एआई से पूछ सकते हैं एंड ये एआई आपको बिल्कुल सही आंसर देगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ऐसा तो क्रोम भी है, गूगल भी है, लेकिन नहीं, क्रोम या गूगल पर हम कुछ सर्च करते हैं तो बहुत सारे वेबसाइट्स आते हैं, तो फिर हमें उसमें स्क्रॉल करके एक अच्छा सा आर्टिकल ढूंढना रहता है, फिर हमें मिलता है। बट यहाँ पे आपको डायरेक्ट आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो चलिए एज एग्जाम्पल कुछ क्वेश्चंस पूछ के देखते हैं, जैसे कि who is Salman Khan. चलिए देखते हैं कि इसने क्या आंसर दिया। अब आप देख सकते हैं कि आंसर्स हमारे पास पहुंच चुके हैं एंड इसने पूरा विकिपीडिया ही हमें दिखा दिया सलमान खान के बारे में। अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो आप सबके लिए बहुत ही यूज़फुल है ये फीचर, तो आप भी इस फीचर का यूज़ करिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये व्हाट्सएप का नया फीचर कैसा लगा।